डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटी नमस्कार तालिमार्थि मित्रो डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटी ना सिक्षन सास्त्र विभाग माथी हुँ डॉक्टर हिना रावल आप सवनू रधे पुर्वक स्वागत करूछू ताली मार्थिमित्रों आजे आपणे B.A.D. ना प्रथम वर्ष ना पेपर कोड एस 116 गुजराती नू अध्यापन चेमा विभाग 1, 1-3 ताली मार्थिमित्रों अभ्यास ने सरुवात करता पहला आजे आपणे जे मुद्धावनों अभ्यास करवानों छे तेना वीसे थोड़ों परिचे वीडवी लई कि सव प्रथम तो आजे आपणे मात्रु भाषानो अर्थ तेनी संकल्पना तेर बाद मात्रु भाषानों महत्व तेमज मात्रु भाषा शिक्षणनों स्थान जेमा सिक्षणना माध्यम तरीके सामाजिकी करणना साधन तरीके सांस्कृतिक वार्षानी जानवणी तरीके प्रत्ययनना माध्यम तरीके मात्रु भासा अन्य विशयो ना पाया तरीके तेमज सर्वांगीन विकास ना माध्यम तरीके मात्रु भासा शिक्षन नुँ सूस्थान छे एना विशे परिचे प्राप्त करीसू तेमज माध्यमीक साडा कक्षा ये मात्रु भासा नुँ सिक्षन आ मुद्धावनों आजे आपने परिचे प्राप्त करवाना छे तो भासा भासा विशे आपने अगाव पर जोयू हतु के ध्वनी घटकोनी श्रैनी जेना परिपाक स्वरूपे आजे आपने भासानों स्वरूप्राप्त थयू छे आज भासाना माध्यम थी आपनों जे सांस्कृतिक वार्षो जे संस्कृतिक जे मुल्यों छे एने आजे आपने प्राप्त करी शक्या छे के तली मर्धिमित्रों विचारों के भासा हती माटे आजे आपने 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 पूरातन साहित्य छे प्राचिन साहित्य छे एना विशेनों आपने परिचे मेड़वी शक्या छे एना विशेनों ग्ण्यान प्राप्त करी शक्या छे जो भासाज ना होत तो जे विद्वानों नी पासे जे ग्ण्यान हतु ए एम ना मृत्यू बाद त्याने त्या एग्णान अमर थही जात। परन्तु आजे एग्णान अमर स्वरूपे आपने प्राक्त थयू छे परन्तु भासा ना माध्यमती साब्दिक स्वरूपे अने ए भासा नो खूपज उत्तम कारिय छे कि आजे आपने जेपण संस्कृती नो जिया विकास चोई रहा छे एनी पाचर सव थी महत्पनु कोई बरीबर होय तो ते छे भासा कि भासा नाज माध्यम थे आजे एक देशनु व्यक्ती बिजा देशनी व्यक्ती थी वस्तू थी तेना सामाजीक मुल्यो थी तेनी संस्कृती थी परिचित थाई सके छे अनी भासा एक सान्सकृतीक वार्षावनू सम्वर्धन करवा माठे एनू सणरक्षण करवा माठे खुबज महत्वनू माध्यम थे अनि एमाए खास करीने मात्रू भाषा के मात्रू भाषा मां दरेक नी जेते संस्क्रूती नू प्रति बिम्भापने प्राप्त धाये जे अने मात्रु भासानों महत्व दरेक जग्याय राईऊ छे तो ए मात्रु भासानों और्थ एटलेसू, तेनी संकल्प्नाय एटलेसू, ते हवे आपने जोईए कि मात्रु भासा विश्य घणाबता जे विद्वानों छे एमने पोताना जे मत छे अभीप्रायों छे एने व्यक्त करया छे अने मात्रु भासा सब्दने सामभरता जापणने माता साथे जोडायली भासा इवी प्रतिती थाए छे कि मात्रु भासाने आपड़े अंगरे जीमा मदटंगनो अनुवाद एवुपन आपड़े मानिये छे 9 अने जेनो सामण्य अने खुब सरण अर्थ थाई छे मातानी भाषाो कि माता जितलो प्रेम अने माता जेवी पोतानी लागती जे भाषा चे एगंने आपने मातरु भासा गई जी छे 7 आपणी संस्कुरूत की ने मातानी शमान पोशण आते छे त्यार बाद बेल्स फडे जे मात्रु भासा वीशे पोता नो अभिप्राय आपयो छे तेना वीशे जुईए कि तेवो कहे चे के मात्र एकज भासा द्वारा आपणा भावोनी स्पष्ट व्यंजन संभविच छे केवर एकज भासा ना सब्दोनी सुक्ष्मतं व्यंजन ने आपणे सहज रिते ग्रहन करी शक्ये छे औने ते भासा ए आपणी मात्रु भासा ने व्यंजना अने जे भावने व्यंजना साथे नू जोडान छे एनी साथे ना जोडान ने ही वात करी जे त्यार बाद भाटियाने भाटियाये जे मत आपए उछे ते मुझब मात्रु भासा एटले पोताना लोकोना विचारो लागणियो मनो कामना अने व्यावारिक अने सैधान्तिक मुल्यो कि जे ते समय सामाजीक सैक्षण क्रिते घडायल सम्रुद वार्षा ने बाड़कोने परिचय आपती भासा कि अहीं जे सम्रुद वार्षो छे एने बाड़को साथे परिचय करावती एने समझण आपती भासा ते छे मात्रु भासा अने चोथी छे कॉलरी जे आपेली व्याख्या कि कॉलरी जे खुब टुंका सब्दों मां मात्रु भासा वी से सचोट बात करी छे के मात्रु भासा ए रदय नी भासा चे के रदय माथी नी करती जे भासा चे ए आपणी मात्रु भासा जे आपणी बाड़क जारे जन्मे चे त्यार थी पोताना घर ना वाता वरण माथी आजु बाजु ना लोको पासे थी जे भासा सीखे चे ए चे मात्रु भासा तो एवी रिते मात्रू भाषा एटले मातानी भाषा माता पासे थी सिखेली भाषा कि बाड़क जन्मेशे पचि आने कोई स्पष्ट के कोई तालिम द्वारा एग भाषा सिखवामा नथी आवदी परन्तु दैनीक सहच क्रियाव माँ थी पोताना घर माँ जे भाषा बोलाए छे एमाँ थी बाड़क ते भाषा सिखे छे औने माते जैने मात्रू भाषा कहे छ ते विज रिते जैने व्यक्ति पोताना विचारो औने भावो जे भाषा मां स्पष्ट रिते रजू करी शके ते भाषाने मात्रू भाषा गये छे कि आपणी जे मात्रू भाषा होए एमाँ जापणने विचारो आपणी लागणियोंनी अभी व्यक्ति आपणे करी शकता होई ये तेर बाद जुए कि व्यक्ति पोतानो जीवन व्यावार जे भाषा मां कुशर ताथी करी सके तेने आपणे मात्रू भाषा कहिए छे कि कोई पण व्यक्ति छे एनि तम्हें कहों के तु कोई पण विचारो व्यक्त कर अनि त्यारे व्यक्ति नी जो पोतानी पसंद गीनी भाषा मां एने बोलवानू कहवा मां आवे तो साम्मान्य रिते आपणे जो ये तो व्यक्ति पोतानी मात्रू भाषा मां ज बोलवानू पसंद कर से करनके पोतानी मात्रू भाषा मां ए पोताना विचारो ने खुब सरड ताथी औने सुन्दर रिते तेमाई स्पष्ट औने असरकार्यक रिते रजू करी शके जे अनि एज मात्रू भाषा नी ताकार छे त्यार बाद जो ये व्यक्ति ना अस्तित्वनी ओड़क हापती भाषा कि कोई पड़ व्यक्ति चे ए दरेक व्यक्ति पोतानी मात्रू भाषा बोले चे आजे आपणे गुजरात ना लोको गुजराती बोलिये चे अनि गुजरात माथी क्याएं बीजा देश मां के कोई बीजा राज्ये मां जहिये चे त्यारे आपणा बोल चाल उपर थी आपणी भाषा नी अभिव्यक्ति उपर थी ए लोको ने तरत ख्यालावे चे कि आ लोको गुजराती चे तो भाषा ए आपणी ओड़क करावे चे त्यार बद पोता ना संब्रुद वार्षा नो परी चे ए सुन्दर रिते भाषामा करावी सके ते भाषा कि आपणी जे संस्क्रूते चे आपणी जे वार्षो चे एने जो सुन्दर रिते रजु करवी होए तो जे ते विस्तानी जे मात्रु भाषा चे एमा ए सारामा सारी रिते करी शके छे व्यक्तिना सामाजीक, स्रांस्क्रूतिक, बउधीक, आंतर्मन्ना विकास नी सरुवात करी आपनारी भाषा के कोई पन व्यक्तिनो जे अलग-अलग विकास नी कक्षा हो छे ए विकास ना कक्षा नी सरुवात एनी मात्रु भासा साथे संक्ड़ायली चे करण के मात्रु भासा माँ ए विचारे छे ए मुझबनु कारिय करे छे अने ए प्रमाणे त्यानों अलग-अलग शेत्रमा विकास थाए छे अने छेलले तो खुबस सरण भासा माँ कई शकाए के मात्रु भासा एटले सपनानी भाषा के मित्रों जोजो आपने जयारे कोई पर सपनु जोईए छीए त्यारे सपनु हम्मेशा आपने आपनी मात्रु भासामा आवे छे आपनी जे भासा छे एमा आवे छे आनि मात्रू भाषा ने सपनानी भाषा एव कयुझे. त्यार बधामे मात्रू भाषा नुक महत्व सुछे, तो मात्रू भाषा ना महत्व ने समझावता घणावदा विध्वा नोगे पोताना वीचारों व्यक्त करयां छे. जेने आपने जोईए कि सोब्रथम महात्मा घांदीजी जो मात्रु भाषा विसे कहे छे के मारी मात्रु भाषा एक गम्मे तेवी अधूरी होई तो हुँ मारी मानी छाती एथी अडगो न थाओ तेम मात्रु भाषा थी पड़ न थाओ मारा जीवनने घड़नारू दूध मने तेना सिवाई बीजे क्या थी मड़े भावना अने सम्वेदन ए आंतर्मननी निर्व्याज निपच्चे अने आ निपच्चनो आविशकार मात्रु प्रेम भ्रदैनी सर्वधर्म निष्ठा वगेरेना परेणा में मड़े छे अने मात्रु भ्रासा प्रत्तेनो जे सहज आदर छे ए आदर पन जरदैनी सनातन सम्वेदनानो सुभग परिणाम छे कि जू ऐ घांदी जी पोताना सब्दो माा मात्रु भ्रत्तेनो पोतानो जे प्रेम छे ए कितलो सुन्दरी ते व्यक्त करो छे के मारी मात्रु भासा एक गम्मेते स्वरूप माहा से, पूल्णा होई के अधूरी होई, ते दरीक स्वरूपे तेनों मने स्विकार छे, आने तेने हुँ प्रैम करू जू, तेवीज रिते महात्मा घांधी जी इंडियन ओपिनियन मा कहुँ छे, के आपणा माटे भारतिय भ कोई पन व्यक्ती, एक क्यारे साचो देश फक्त नहीं बनी शके, अने मात्रु भासा ना ज्ञान वगर, आपणा विचारु जे छे एक विक्रुत थाई जाए छे, अने रदय ना जे मात्रु भूमी पत्ते नों प्रैम छे, स्ने छे, ए रहतो न थी, भारतिय शास्त्रों अने धर्मों ने विदेशी भासाओना माध्यम थी, क्यारे समझावी सकासे नहीं, तीवी च्रिते आच्चार्य विनोबा भावे, मात्रु भासा विसे कहुँ छे, कि शिक्षर ने जो सार्वजनिक बनावू होई, तो मात्रु भासा मज होऊ जोई, नैतर समाज मा भेद भ अरिश्चंद्रय कहुँ छे, कि नीज भासा उन्नती अहे, सब उन्नती के मूल, बिनू नीज भासा ग्ञान के, मिटेन हिये के सूल, युनेस्को ना ओगणी सो त्रैप्पन ना रिपोर्ट मुझव, त्यों कहे छे, कि विदेशी भासाना माध्यम थी, भणनार, अने वात करनार, ए पोतानू जे व्यक्तित वचे, ए घुमावी ने, फक्त नकल करनार मानवीज बनी जाये छे, त्यार बाद, कवी दंडी पन कहे छे, कि वाचा में वो प्रसा देन, लोक यात्रा प्रवर्तते, अर्थात, वाणी नी कृपा थेज जीवन व्यवहार चाले छे, रविंद्र ना टागोर जी पन कहे छे, कि जगत ना जी बद्धाज जड चीतन पदार्थो छे, ए पदार्थो नो ख्याल, अनि जगत विशे ना अनुभव, ए मात्रु भासा द्वाराज मडे छे, व्यक्ति जे छे, ए पोतानू आगवू जगत, ए मात्रु भासा समवेद नाओ, उर्मियोने व्यक्त करवा माटे, मात्रु भासा जेवू असरकारक माध्यम ए एक पन न थी एवू रविंद्र ना टागोर जी कहे छे, तो आम आपने कही शके, कि लगबग बद्धा चे केरवणी कारों छे, विद्वान व्यक्ति हो छे, एमनू हम्मेशा म मात्रु भासा प्रत्यनों जे लगाव छे, प्रेम छे, ए एक बंद रवयो छे, अनि तेवू, एवू कहेवा मांगे छे, कि मात्रु भासा माँ जे शिक्षण आपमामा आवे, एज महत्वनू छे, कि जीवन ना विक्रास माँ पन मात्रु भासा ए एतलुज महत्वनू छे तेर में धवे आपणे मात्रु भासा शिक्षण नों महत्व सुचे तो अलग-अलग माध्यमों मा मात्रु भासा शिक्षण नों महत्व रहुँचे जेने हवे आपणे जोईए कि सव प्रथम छे शिक्षण ना माध्यम तरीके હે જીવન માં જે પણ વ્ય્કીતીં જે સફર થાયછે અણે જે પણ એક નવું સર્જન કર્યું છે ए मोट्टा भग ना व्यक्तियों एउ माने छे के पोते पोतानू जे पन आजे ख्याती प्राप्त करी छे ए मात्रु भासामा सिक्षन मड़ियु छे तेना कारण इज प्राप्त करी छे अने साडावमा पन घणा बदा विशयोंनू सिक्षन आपाई छे पन आधोनिक जगत ना जे विग्णान घणित अने टेक्नोलोजी ना सिक्षन ना आजे आपने विशयों चे अनी बोलबाला जोईये छी ए विशयों पन असरकार कृते अपने सिखववा होए तो एना माटे आपने मात्रु भासानो जुप्यों करो पडे कि गणी त्विग्णान अंग्रेजी जीवा विशय ने भणावा माटे आपने एनने मात्रु भासा माज सर्किरीत एने आपने समझ आपी शके तरवा सर्व विशयों नो पायो ए मात्रू भासा चे सिक्षन नुझे माध्यम छे ए मात्रू भासा जहुँ जोई और आ विशे बद्धाज विद्वानो एउ माने छे कि सिक्षन नुझे माध्यम ए मात्रू भासा हुँ जोई और महत्वनी बाबत तो ए छे के राश्ट्रिया चे सिक्षर नेती नवी आवी छे 2020 एमा पड मात्रु भासाने वधारे प्राधाने आप परमा आवी छे अने खुब जानननी वाद ए छे के अंग्रेजी माध्यमनी जे साडाओ अत्यार सुधी साडामा भर्गखनमा अंग्रेजी भासाने बोलवाने वधारे प्राधाने आपती हती तेमाज मात्रु भासाने टालवानू कहती हती एनी जग्याए हवे एज साडाओ कहे चे के बाड़कने अंग्रेजी नी साथे साथे मात्रु भासामा पण सिखवानू छे अने मात्रु भासाने पड़ वर्ग खणमा पड़ बोलवानी छे तेमाज कोई पड़ सब्दना अंग्रेजी अर्थ तेमाज गुजराती अर्थ के पोतानी मात्रु भासाना अर्थ विद्यार्थिने आवणवाए खुब जरुरी छे तो आजे राष्ट्रिय सिक्षन निती 2020 नी जे आजे प्रसंसनिय बाबत छे एक खुब ज आनन्दायक छे आने आपणी जे पवरानिक संस्क्रुती छे आपणा जे मुल्यों छे एने टकावी राखवा माटे एक खुब ज सारो एवो नेड़ छे जे बाड़क ने पोतानी माता साथे, पोतानी मात्रु भूमी साथे, मात्रु भासा साथे जोडे ली राख से अने छेल्ले तो ए बाबत तो खुब ज महत्वानी छे कि बाड़क पोतानी मात्रु भासा माजे शिखे छे ए बिजी कोई पन भासा मां सिखी नथी शकतों। इतली मात्रु भासा नी ताका छे। तो ए रिते काका कालेल कर जी ए पन मात्रु भासा विशे कईू छे, कि मात्रु भासा ए शिक्षन मां चान नी छे। कि जे माहिती मात्रु भासा द्वाराज आपी शकाए, ते बिजारुप मां हजम करी न सकाए। रविंद्र ना टागोर जी पन काये चे कि ज्या सुधी मात्रु भासा ने उच्च सिक्षन माध्यम बनावामा आवे, त्या सुधी मात्रु भासा मां बद्धा पुस्तकों नी प्राप्ति शक्य न वनावाए त्या सुधी सिक्षन धाराने मुक्त रिते भहिती करवानु श्रे ए आपने वडू ए शक्य नधी त्यार में जोईये के राहुल सांकोत्यायने कहुँ छे के अपनी मात्रु भासा को सिक्षा का माध्यम बनाने का अधिकार हमारा वैसा ही जन्मसिद्ध अधिकार है कि जैसा राज नहीतिक स्वतंद्रता का कलकत्ता विश्व विद्यालय आयोक 2970 मा कहे छे के अमारु आस पष्ट मान्वू छे के सिक्षण कारिये बाद पन व्यक्ती पोता नी जै मात्रु भासा छे एन्ने सारे रिते बोली शक्तो नथी माध्यमिक जे विद्या लएवचे, महा विद्या लएवचे और विश्व विद्या लएवचे एमा मात्रू भासा तथा प्रादेशिक भासा नूझे शिक्षल छे ए ठीक थी थाय तेओ प्रावानिक प्रायास्थ होजोईए ते वीज रिते वर्दा सिक्षा कमिटी 1937 चे कहें चेके पठन पाठन की सिक्षा मात्रू भासा में दी जाए समग्र सिक्षा की निव को ठोस आधार देना तब संभव होगा जब मात्रू भासा में सिक्षा ठीक से दी जाए तो आरिते आजे विदानों छे ए विदानों मुझब मात्रू भासा मां सिक्षा नू माध्यम होजुए एवा हिमायत करनारा विद्वानों आमत छे खरण के मात्रु भासा विना सिक्षण ए अधरू छे अने मात्रु भासा ने राश्रीय केडवणी नू एक प्रमुक अंग बनावा मावी छे के मात्रु भासा विना सिक्षण ने चेक कल्पना छे ए असक्या छे अने विद्यार्थियो पण मात्रु भासा मां सिक्षर मेड़वी कोई पण विशेवस्तु हो एने सरड ता थी आने सारे रीते समझी सके छे तो आम साम्मानी रीते आपणे जोईए तो कोई पण विशेवस्तु छेरे आपने होए सिक्षक बनवा जेहि राया छे त्यारे मात्रू भासा प्रते सिक्षक तरीके आपने लगाव राख़ो जोई करण के मात्रू भासा मां विद्यार्थी ने जे पन सिखाव मां आवसे तैना थी विशेवस्तु जे छे एनी अंदर भावों छे, विचारों छे, एने खुब सरड ताती ते समझी ने आत्मसाथ करी शके छे तेरवाद दरेक बाबत ने पोता नी भासा मां सारे रीते अभिव्यक्ती करी शके छे के वर्गे खंडों कोई पर विद्यार्थी छे गुजराती परिवार मां थे आवतों विद्यार्थी छे, तेने तरमें उभोकरी ने एम कहो के मारू कुटुं एना विसे तो दस वाक्यों बोल तो ए विद्यार्थी ने जो तमें एनी मात्रु भासा, गुजराती भासामां बोलवानों कहे शो ते खूब सरड़ता थी औने भाव साथे पोता नी रजुवाद करसे चार एज विद्यार्थिने तमें एम करेशो के तुँ हिंदी मां बोल के अंग्रेजी मां बोल तो ये बोली तो सक्से परन्तु जे भाव और जे लागणी नी जे अभिव्यक्ति थवी जुई अने विच्चारों नी जे समझुदित्या व्यक्त थवी जुई तेमा थोड़ी कचास रही जासे तो तेवी रिते पोता नी जे मुस्केलियो छे एस जिक्षक समग सारी रिते रजु करी शके छे मात्रु भासा द्वारा अध्यतन प्रक्रियामा सक्ति अने समय बचावी शके छे मात्रु भासा द्वारा विद्यार्थियो पोता नी जे सर्जनात मक सक्तियो छे एनों विकास करी सके छे पोताना जीवन ना जे बद्दा व्यवहार हो छे एने पड़ सारी रिते करी शके छे अनि तेना व्यक्तित्वनों ए सुयोग्य विकास मात्रुभासाना माध्यम थी थाए छे हवे आपने एक बाड़क माटे सामाजी करण चरीके तेनु घरतर थाओ एपण खुब जरुरी छे तो मात्रुभासानू सामाजी की करणना साधन तरीके सु महत्व छे ते जुईये क्या आपने जाने ही छे के मनुष्य एस सामाजीक प्राणी छे अने मात्रुभासा एतनी सामाजीक जरुरी आचे के सव पहला आपने वाद करिये तो बाड़क घरमा थी बहार निकले छे तेमाज घरमा सरुआत्मा ए पोताना समाज मा रहे छे अने समाजना व्यक्तियों साथे परिचित थाए छे अने ए समय समाजना व्यक्तियों साथे पोताना विच्चारों लागणियोंनी आपले माटी मात्रुभासानु घ्ण्यान होवे खुब जरुरी छे प्रितेत्रे पोताने विच्चारों लागणियोंनी अभी व्यक्ति ये मात्रुभासामा सारी रेते करी करी छे अने मात्रुभासामा ते पोताना कउशलों ने केडवी सके छे सब्दों नीचे प्रवाहिता छे सरडता छे यी दरेख वस्तू मात्रुभास अमावे चे परिणामे व्यक्ति के बाड़क एक बहार ना कोई भी व्यक्ति साथे पोता ना जे संबंद हो छे यहने मजबूत करी सके चे लेक रिते कई शेके कि मात्रु भासानों ज्णान ए संबंद स्थापन बाट्ये पन खुबत जरुरी छे तो तेवि रिते मात्रु भासा ए सांस्क्रुतिक वार्षानी जाना उनी तरीके कि मात्रु भासा चे ए व्यक्तनी प्रतिक शन्नी साक्सी चे कि आजे आपणे जे पन काम करिये ची आपणू प्राचिन साहीते जे लखायू तो आजे आपणे एने वांचे ची तो जे ते समयनू जे वातावरन चे परिवेश चे एनू प्रतिवीम आपणने तेना ते साहीते मा प्राप्त धाये चे कि आटला वर्सो पछी पन आपणे आथी 100 वर्स पहलानी जे संस्कृती हती जे परिवेश हतो एनू परिचे आपणे प्राप्त करो हो है तो ते अंगे ना पुस्तकों वाँची ने आपणे एना विशे नू जे चित्रण छे करी शक्ये छे करनके ए संस्कृती ए मात्रुभासाने भासानन माध्यम ती जड़वाई रही छे कि मात्रुभासा थी जे लोकों छे प्रजा छे एनू वर्तमानकार भूतकार तेमाच भविश्यकार ए तमाम बाबतों आपणे मात्रुभासामा संग्रेइद थाएली जोवा मने छे गुजराती प्रजा छे ए प्रजा नी जे भक्ती छे एमनु धर्म परायान ता छे कुटुम जीवन छे वहेम अने अंधश्रद्दाने लगता जे विचारो छे सोरिय औने रखावट देशनी रखावट माटे नी जे एमनी भावना छे जाहो जाहाली औने उत्सव मेडाओ तेमाच सहिश्नूता औने सांस्कुरुतिक समयनुएनी जे मथा मणो छे तेमाज पोतानी अस्मीतानी खोज औने स्वातंत्रतानी तमATHANानों जे परिचे ए आपला आ साहित्यमा मात्षुभासाना साहित्यमा फे आपने मेडविशके छी तेमाज आपनाज प्रदेश नी कोई साथो साथ नी जे राष्टर नी संस्क्रूती होई एनो परिशेपन आपने मात्रुभासाना माध्यम थी मेडवी सक्के छी तेवी रिते सांस्क्रूत एक वार्षो होई एने पामबा माज नहीं पर तेने संवर्धित करवावा अने भावी पेढ़ी ने कईक नवू तेमाज कईक वाकेफ करवा माटे आज ये मात्रुभासा एक खुबज महत्वनु छे तैर बात प्रत्यायना माध्यम दरेके के प्रत्यायन माटे एटले के ओव गव्मन माटे विचारोनी आपले माटे मात्रुभासा एक खुब जरूरी छे कि तेना थी विचारों, माहीती, संदेशाओ, तेमाज लागणियों नी आपले करवा मावे छे कि भासा जे व्यक्ती नी संक्रम और सांकर सकती बनी जाए छे कि मात्रुबासा मार्फत ते जे व्यक्ती पोता ना जे सर्व व्यवहारों छे एने सरड ताथी स्पष्ठ ताथी औने सचोट ताथी अन्य व्यक्ती आगर रजु करे छे अन्य तेवीज रिते अन्य व्यक्ती ना जे विचारों छे कि लागणियों छे औने उर्मी छे एने मीजी व्यक्ती पासे रजु करे छे अने एपमण पोतानी मात्रु भासामा अने आ रित्ते साहित्य सर्जन थाई छे अने साहित्य सर्जनना माध्यमती अभिव्यक्ती थाई छे के साहित्य कारों पोतानी जे क्रूतियों छे एक क्रूतियों द्वारा प्रत्यायन करता होई छे अने विवीद जे सर्जिनात्मक युक्ति ओछे एना वड़े रोजिन्दी जे भासा छे एने सरण अने द्वत अर्थ संक्रांती ने साहित्यकार विलंबित करीने संदिक्त अर्थनी सुरुष्टी रचे छे तेवी रिते जोईए के विद्यार्थीनुई जे प्रत्यान छे एमा व्यापकता उन्डान संसकारिकता अने सबरता लावा माटे मात्रुभासा जेचे एक खुब जावश्यक छे के मात्रुभासाना सिक्षन थी विद्यार्थीनी लेखी तने मौखिक अभिव्यक्तिनों विकास्ता आई छे करनके सहज बाबत छे करनके मोटा भगना जे सब्दों छे अने और्थ छे ए बाड़क पोताना पारिवारिक वातावर्ण मांती सिखिने जावे हो छे अने एने सिख्वानी जरूर न थी माट एना एक न्यान माँ वधारो थाई चे अने खुब सरणता थी वस्तुने समझी सके छे तेमाज मात्रुभासा थी ग्यक्ति जे छे एक कुषण वक्ता बने चे प्रभाव साड़ी लेखक बने चे तेमाज असरकार्यक अने कुषण कार्यकर के सफड संचालक बने चे तो आरीते पर मात्रुभासा नुग्यान खुब जरूरी चे त्यारबाद मात्रुभासा अन्ययविषयोना पाया तरिके कि अपने जोईये चे के मोटा भागनी जे भासा ओझे तेमाज अन्ययविषयों ओझे दरेक विशयोंने सिखावा माटे मात्रु भासा है एक खुब जानिवार्या चे क्या आपणे जो यह चे के विज्ञान मा केटलाक बास्पी भवन्ने लगता वक्री भवन्ने लगता चुम्बकत्वन दमान वगरी जिवा चे आपणे अर्थ ग्रहानों प्राप्त करया चे एक तमामनों आधार एक मात्रु भासा प्रण रहेलो चे के तेवीज रिते गणितनी वाद करे तो गणित वीशे मा पण घुणोत्तर प्रमय विवित दाखलाओ खुणों आज ए संकल्त नाओ चे ए संकल्त नाओ ने समझवा मा पण मात्रु भासा और भासा ये खुबज महत्वनी चे करण के घानेतिक के वैग्नियानिक जे भासा चे एने सरडता समझती समझाव माते मात्रु भासा ये खुबज आवशेक बावर चे तो आरिते जे जुदा जुदा विशयों छे ए विशयों माटे करवी पड़ती जे उच्य स्तर नी विचार ना होए ए विचार वा माटे पन भासा ए अनिवार्य पने जरूरी छे तो तेवी रिते मात्रु भासा जे छे ए विद्यार्थी साम्भणी ने अने वांची ने जे उस समझी सके तेना उपपर बीजा विश्यों मा त्यानी सिद्धी नो आधार छे अने तेथी ज मात्रू भासा सिक्षनलू महत्व वनी रहे छे कि तमने ख्याल असे के आपणे जारे कोई नवी भासा सिकता होई छे छेम के अंग्रेजी, हिंदी, संस्कुरूत तो ए भासा ने समझवा माटे आपणे तेना जे मात्रू आपणे जे मात्रू भासा होई एना अर्थ ने समझवानो प्रहत्न करिये छी क्या आपणा घरमा कोई नानू बाड़क हसे तो एने आपणे अंग्रेजी माँ पहला सिखाऊ सू के छो बेटा आग केट आवी तो सव प्रत्थम बाड़क एज पूस्से मंमा केट इटले सू केट इटले सू एव वारमवार प्रश्ण कर से करण के एना मानस मा पोता ने जे मात्रू भासा छे गुजरा दी एनो जे अर्थ छे ए प्रकार नो एने जवाब जोईए छे त्यारे आपणे कहिसू के एने आपणे बिलाड़ी कहिए छे त्यारे बाड़क समझे छे के बिलाड़ी एटले केट तेहार बाद तेहाट ने एने विखसावा माटेनी मुख्य बाबत छे, दाखले दरीके कोई पन पदार्त छे, एने ओडखवा माटे पदार्त माँ कया कया घटको समायेला छे, तेयानी रचना केवी छे, तेयान उप्योग सुछे, ते क्या उत्पन थाई चे पदार्थना उप्योगनी सारी औने नर्सी असरों सूचे आ वगेरेजी बाबतों छे एनों ख्याल मेडवू वे आख्याल मेडवा ते पदार्थनू अवलोकन करवू परिक्षन करवू औने गुण लक्षनोंने जानवा गुण लक्षनोंने अलक करवा के सांकरवा गुण लक्षनोंनू सामानी करण करीने अनुमानों औने तारणों पर्थी नीनाय करवू आज या समगर जे प्रक्रिया चेने ए प्रक्रिया ए सडंग भासा बद्द करीने चित्रमा स्थिर करू जरूरी जे क्या जे मोटा-मोटा वईग्णानीको जे नवी-नवी सोध खोडो करे छे तो एमने जे प्रक्रिया करी जे कार्य कर्यू एने सब्द स्वरूपे रजुआत करवा माटे भासा ए खुब जरूरी बाबत छे आज ये प्रक्रिया चे ए प्रक्रिया एटले विचार प्रक्रिया जे टली समर्थ ते टली समझ प्रक्रिया समर्थ बने चे आने बाड़क निजी भासास चे ए भासा निस शमज पण, आ जे प्रक्रिया चे ए प्रक्रियाने वदु सक्रिय बनावी चे करन के मानवनिर्मी समग्र जगत ए भासा द्वाराज रचायलू चे औने भासा प्रतेज अवल्लवीच्छे माट ए भासानों महत्वा एक खुब ज रायुँचे अने भासा नीज मदद्थी आपणे अमूर्थ जे विच्चाहणा चे एपण करी शक्ये छे तेमाज भासा द्वारा मानसिक सक्तियोनों विकास साय चे अर्थेगहन, प्रुथक करण, संयोजन, अनुमान, सामानी करण, तारहन, नीणाई चेवीचे सक्तियों चे एमाँ प्राविणी अपण भासाना माध्यम्थी जावे छे तेमाज व्यक्तित्व घरतर माटे ए भासा विकास खुब जरूर जे आपने जो ईस, कि को गएपन व्यक्ति जहरे आपने मडे जे अरे साउथी पहला आपने एवन भाये देहाओ, जो यह चे Latt ते बोले छे यहण爊ना उपर ते आपने तेना व्यक्तित्वनु किल्यांगर करी शके छे जितल्य आपनी भासा सारी इतलु आपनू व्यक्तित्व उच्य कोटी नुँ वनिश किते कारण के भासा व्यक्ति ना समगर व्यक्तित्व मां खुबस महत्वनु भाग बजवें छे गणिवर आपने जोईसु कि घणा बदा मानो सेवा होई छे के काम घणुबद करता होई छे परन्तु तेओने एनी अभीव्यक्ती सब्द स्वरूपे के भासा स्वरूपे करी शकवाने सक्षमता होती नथी परिणामे तेओ तेमना कार्यमा पोतानू सर्वस्वरीते प्रभुत्व बतावी नथी शकता मात्य भासा एक खुबज महत्वनी बाबत छे तेरवाज आपने जोई ये माध्यमीक साड़ा कक्षा है मात्रु भासानु शिक्षन केवे माध्यमिक साडामा मात्रु भासानु शिक्षन केवो हो जी तो मात्रु भासाना शिक्षनमा एना महत्व अंगे जानकारी मेड़िया पचितेनु जतन करी गवरो जाडवानी जवाबदारी ए मात्रु भासाना संतानो नीचे परन्तु वर्त्यमान समय आपने जोई ये छे के साड़ाओं मा आ बावत नी समझ ना होई तेवू लागे छे सवथी पहला तो मुट्टा भागना जे माता पिता छे पुताना बाड़कों ने अंग्रेजी माध्यमनी साड़ामा मुखे छे परन्तु मात्रू भासा दी पर तेवो दूर करे छे अंग्रेजी भासानु ग्ण्यान प्राप्त करूए जरूरी छे परन्तु तेने मात्रू भासा दी दूर करवानी जरूर ना थी तेने पोतानी मातानी जी भासा छे, मात्रू भासा छे, एनी पण समझ होवी खुबत जरूर जी हवे प्रात्मीक, माध्यमीक, उच्छतर माध्यमीक कक्साई तो परंतु कॉलेज कक्साई पण एले के उच्च सिक्षन मा पन मात्रु भासा फर्जियात विशय तरीके सिखवाए अने खुब जरूरी छे तो जे बाढको पोतानी मात्रु भासा विशे परिचित थाशे इस इवाए अपने वाद करिए कि घणी माने विशे मात्रु भासा नो जे सिख्षक होए एने पोतानी भासा प्रत्य गवरव न थी होतु पर एनामे गुजरादी मा कईवाद छे कि कुबा मा होए तो हवाडा मा जाए कि शिख्षक ने पोताना विशे मा जो रस ना होए तो ते विद्यार्थियोंने ए विशे प्रत्य रस कीवी रिते केडवी शके तो ए बाबत पड़ खुब ज महत्मने छे कि भासा ना शिख्षक तरिके मात्रु भासा ना शिख्षक तरिके विध्यार्थी मात्रु भासामा रस लेतो थाये मात्रु भासाने जे भीवित बाबत हो छे भासाविशे महित्ति प्राप्तकरी शके ए प्रत्ते शिक्ष के खुबदध्यांदोर मुंझे कि साड़ा जेचे, साड़ा कक्षाय, आचारियो, सिक्षको, विद्यार्थियो औने वाली समुझाए अन्य विश्यों नी अपरिक्साये पोताने मात्रू भासा छे एना सिक्षनने ओचू प्राधानने आपए छे कि साड़ा मा पण आपने जोहिशू कि जितलू महत्व ए घणित विग्णान अंगरेजी जेवी विश्यों ने अपवामा आवे छे एतलू महत्व मात्रू भासाने अपवामा आवतू नथी अने परिणामे मात्रू भासानों जे खरे खरे जे कौशेले विद्यार्थी मां केडवावू जोहिए ए केडवातू नथी घणिवार्थू किटलिक साड़ाव में यू बनी जाए छे के वीजा विश्यों ना सिक्षक एनै मात्रू भासा कि गुजराती हिंदी संस्कृ जियार्थू भिश्यों भनावमा आपिदेवामा आवे छी हवे खर खर जे विश्यों जे शिख्षक होए ए व्यक्ति ए शिक्षक ते विशे ने जिटलो न्याय आपी शके इटलो न्याय अण्य विशे नू व्यक्ति ना आपी शके तो ए पन खुबस मरियादा चे बीची एक महत्वनी बाबत के एक शिक्षक तरीके हवे आपने जारे शिक्षक बनवाना चीए त्यारे सौथी महत्वनी भासाक सिष्ट भासा अने सौथी महत्वनी बाबते छे के आपने वर्ग खंड मा विद्यार्थियोंनी समक्स हम्मेसा सिष्ट भासानो सुद्ध गुजराती के आपने जेपन भासा होये सुद्ध मात्रु भासामा विद्यार्थियों साथे विचार चोले ग eder कि प्राधेसिक बोली छे क्राधेसिक भासा छे एज बोली मानेँ ये प्राधेसिक भासा दुपजे सुद्रिक भूर४ मियाशना हो ये faith inISA प्रुदि भासाना inच विद्धले अर्दिका में प्रेणाफोर्च तोरत कांव३र। त्यारे पोतानी भासा नी खामी ना कारणे त्याने घणी बदी मुस्केली ओ पड़े छे तो शिक्षक तरी के आपने ए पण ध्यानापमानी बाबत छे के सक्के होई त्यां सुधी सिष्ट भासा नो ज्वर्ग खंड मा प्रयोक करो जुई अने सिष्ट भासा नो उप्योक करो एक खुब जरूरी छे हवे किटलीक वार एव पण एवी परिस्तिती पण बने के पोताना जे पाठ होई ए पाठ मा थी योग्ये जवाबो सोधी ने पण त्यों लखी शक्ता ना थी कि विद्यार्थियों जरे मात्रु भासानुक न्यानेज प्राप्त ना कर्यों है त्यारे एमने समझवम्मा पन मुस्केली थाए कि मात्रु भासा शिक्षन एटले पाठ्थे पुस्तकों मा आपेली कृती ओजे छे एनू सिक्षन त्यामज क्रूतियों मा स्वाध्याय मा आपेला प्रश्न लखेत यार करवा कि भासाना सिक्षेक तरीके पन आपने एध्यान राखु जुए कि मात्र को एक अभ्यास्क्रम पूर्ता पाठ के कविता विद्यार्थियोंने भणावी लेवा एज शिक्षन ना थी परन्तु समग्र भासानों विद्यार्थिने परिचय करा वो व्याकरण ने लगती बाबतोंने वधारे महत्व आपू त्यारे बाळत भासाने समझी सके जी तो आरीते सिख्षकों जेछे तेमाज विद्यार थियो वचे भासाने लगती जे अंतर छे ए अंतर ने दूर करवू जोई अनि जो आ अंतर ने दूर न करवा मा आवे तो आपनी जे मात्रू भासा जे ए धिरे धिरे मरती जाय होई यह आपने लाग से तो ए पण खुब महत्वनी भावाचे तो आम आपने मात्रू भासा नो आपने अर्थ जोयो तो अर्थ ए खुब जव्यापक छे अनि आपने जोय के मात्रू भासा यह विविद्यक शेत्रों मा एनूं महत्वर रहुँ छे के सामाजी करण ना माध्यम दरीके, प्रत्यार ना माध्यम दरीके, शिक्षण माध्यम दरीके, तेमज बालक ना सर्वांगिल विकास ना माध्यम दरीके, अन्य आ बद्धाना आधारे आपने मात्रु भासा ये प्रतिदी करावे छे के समग्र व्यक्तिना जीवन मा, एक खुबज महत्व रायू छें आपने आ एकंपनाँ स्वाध्याई ना प्रश्ण जोई गिर कोल रिजे आपयल मात्रु भासां नी व्याक्यजणाओ भीजो प्रश्ण चिर जीवन विकासमा मात्रु भासानू महत्व समझाओ अने त्रीजो प्रश्ण छे शिक्षण ना माध्यम तरिके मात्रू भासा जहोवी जोई आ विदानने तमारा सब्दो मां समझाओ तो ताली मार्थे मित्रो आजना लेक्चर मा आपड़े मात्रू भासानो अर्थ संकल्पना त्यनू महत्व आने शिक्षण मा त्यनू सु महत्व छे एना विसे परिचे प्राप्त करें अवे पच्छी नावे अक्यान मा एक नवाज मुद्दा साथे आपने सो फरी मणी सु धन्यवाद